साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। और यहाँ पर अभी हम जो प्लांट हार्मोन्स कवर कर रहे हैं उसका एक आखिरी प्लांट हार्मोन जो कि brassinosteroids है, यहाँ से भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको भी थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ और थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है भी ये हार्मोन, तो इसको हम इस पर्टिकुलर पार्ट में समझेंगे जिससे हमारा प्लांट हार्मोन जो पार्ट है वो आपका खत्म हो जाएगा। तो इस लास्ट पार्ट में क्या है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं नाम से स्पष्ट है, स्टेरॉइड है, यानी कि आपका कोलेस्ट्रॉल का डेरिवेटिव है, ठीक है। तो ये आपका brassinosteroids है जो कि आपका रिसेंटली डिस्कवर्ड हुआ है, जो कि आपका complex group of lipid synthesize from the sterol campesterol का आपका डेरिवेटिव होता है। ये बहुत ही लो क्वांटिटी में पाए जाते हैं और स्ट्रॉन्ग ग्रोथ प्रमोटिंग इफेक्ट दिखा देते हैं, स्टिमुलेट करता है सेल डिवीजन और सेल इलोंगेशन। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको याद रखिएगा। The structure of यहाँ पे दिखाया गया है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोलेस्ट्रॉल के जैसा स्ट्रक्चर है। जब अपने मेरे साथ कोलेस्ट्रॉल की बायोसिंथेसिस पढ़ी थी तो वहां पे हमने इसको बहुत अच्छे से समझा था, ठीक है। फोर फ्यूज्ड कार्बन की रिंग होती है, ये आपका कोलेस्ट्रॉल का स्ट्रक्चर पहचानने का बहुत अच्छा तरीका होता है, जो कि आप कह सकते हो एग्जाम में पूछा भी जाता है। फोर फ्यूज्ड कार्बन की रिंग होती है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज है, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो बात है कि एराबिडोप्सिस अगर हमें अगर म्यूटेशन कर दिया जाए या पी प्लांट में जो कि डिफिशियंट अगर हो जाए brassinosteroids की बायोसिंथेसिस वाले जीन को अगर हटा दिया जाए तो वो जो प्लांट होते हैं वो आपके डॉर्फ होते हैं। लेकिन अगर हमने वापस से brassinosteroids का छिड़काव कर दिया तो वो नॉर्मल फिनोटाइप में आ जाते हैं। तो इससे इस बात को हम कह सकते हैं कि ये जो आपका पर्टिकुलर हार्मोन है ये आपका सेल इलोंगेशन में बहुत ही बढ़िया रोल प्ले करता है। यहाँ तक आपको कोई समस्या नहीं आएगी। इसके बाद यही बात यहाँ पे भी लिखा हुआ है, अगर आप तुलना करें जैसे एनिमल्स के केस में आपके स्टेरॉइड हार्मोन्स वगैरह होते हैं, कोलेस्ट्रॉल के डेरिवेटिव, वही चीज यहाँ पे भी देखा गया है। बाकी इसका जो नाम यहाँ पे ब्रेसी, brassinosteroids आया है वो आपका ब्रेसिकेसी ये प्लांट के फैमिली में पाया जाता था, यानी कि मस्टर्ड फैमिली में ये आपका डिस्कवर हुआ है, तो इसी वजह से वहां पर इसको आइसोलेट किया गया था, तो इस वजह से इसका नाम वहां से डराइव हुआ है। बाकी ये आपका brassinosteroids है, बेसिकली ये आपका सेल इलोंगेशन में हेल्प करता है और पॉलन ट्यूब इलोंगेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हाईलाइट रखिएगा। पॉलन ट्यूब इलोंगेशन में आपका हेल्प करता है, बट ये आपका रूट इलोंगेशन में कोई रोल प्ले नहीं करता है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं cell elongation, cell division, xylem differentiation, pollen tube germination में आपका हेल्प करेगा, सीड जर्मिनेशन में, और एपिकल डोमिनेंस को प्रमोट करता है और लीफ सेनेसेंस को। अब जो सबसे मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पे आपको समझनी है वो ये समझनी है कि जो इसका Signalling पाथवे होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है एनिमल Signalling से। तो जैसा कि आपको मैंने, अगर आपने सेल Signalling मेरे साथ कवर किया होगा या आपने डीबीटी के आपने क्वेश्चंस देखे होंगे, तो वहां पे मैंने आपको बताया था कि आपके जो दो तरीके के आपके मोस्टली केमिकल्स होते हैं, जो आपके प्रोटीन होते हैं उनका जो रिसेप्टर होता है वो आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर होता है, याद कराया है, पी से प्रोटीन, पी से प्लाज्मा मेम्ब्रेन। लेकिन जो आपके स्टेरॉइड्स होते हैं वो लिपिड की जो आपकी बाइलेयर है मान लीजिए, इसमें आपका स्टेरॉइड मॉलिक्यूल आसानी के साथ निकल जाता है, लेकिन प्रोटीन के मॉलिक्यूल नहीं जा पाते हैं। इसकी अच्छी खासी स्टोरी हमने लिपिड बाइलेयर्स वाले चैप्टर में पढ़ा हुआ है और सेल Signalling में। तो स्टेरॉइड मॉलिक्यूल जो होते हैं वो इसके अंदर चले जाते हैं, उनके जो रिसेप्टर होते हैं वो उनके साइटोसॉल में होते हैं, ठीक है।
लेकिन प्रोटीन के प्लाज्मा मेम्ब्रेन में होते हैं। बट यहाँ पर ये भी आपका स्टेरॉइड है, लेकिन इसका जो रिसेप्टर होता है ये आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर होता है। और ये बात यहाँ पे लिखी गई है, the signalling pathway for these plant steroid differ sharply from those for steroid hormone in animal steroid diffuse कर जाते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन से एंड बाइंड करते हैं साइटोप्लाज्म में, लेकिन यहाँ पर आपका जो रिसेप्टर है वो उसका integral protein in the plasma membrane में होता है। तो ये आपको याद रखना है। बाकी Signalling कैसी होती है, जब ये अनबाउंड कंडीशन में है, मान लीजिए कि ये आपका रिसेप्टर है, यहाँ पे brassinosteroid नहीं है, यहाँ पर आपका एक प्रोटीन है जो काइनेज क्वांटिटी मतलब काइनेज टाइप का है जो एक्टिव है, और एक्टिव होने के बाद ये एक ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर को क्या कर रखा है, फॉस्फोराइलेट करके इनएक्टिव कंडीशन में रखा हुआ है, जिससे brassinosteroids के जीन्स जो है वो सिंथेसाइज नहीं हो पा रहे। लेकिन जैसे ही brassinosteroids यहाँ पे आपका आता है वो रिसेप्टर पे बाइंड करेगा, ये आपका जो पर्टिकुलर काइनेज था इसको क्या कर दिया जाएगा, अगर आप यहाँ पे देखना चाहें तो यहाँ पर ये आपका एक्टिव फॉर्म में था, यहाँ पर इसको डीएक्टिवेट कर दिया गया। जब ये डीएक्टिवेट हो गया तो आपका ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर एक्टिव था जो brassinosteroids की जीन की सिंथेसिस कर रहा था, और यहाँ पर आपको प्रोटीन का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको यहाँ से सीख कर जाना है, brassinosteroid signal transduction pathway begins at the plasma membrane, जो कि अनलाइकली जो कि आपके एनिमल स्टेरॉइड पाथवे से डिफरेंट है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज था, तो यहाँ तक बात हमने आपको समझा दी है और प्लांट हार्मोन्स मैंने कवर कर दिया गया है। और इतने लेक्चर में, 5 लेक्चर में आपको बेसिक से लेके बड़े लेवल तक, Signalling तक हर चीज को मैंने एक जगह पे लाके पिरो दिया है। अब आपका काम है कि इसको अच्छे से याद करके जाइएगा, इतनी बार सुन लीजिएगा कि अगली सेंटेंस मैं क्या बोलने वाला हूँ ये आपको पता चल जाए, ठीक है। और जितने भी dbtjrf के प्लेलिस्ट में वीडियो अवेलेबल है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो अच्छे से तैयार करके जाइएगा। अभी भी आपके पास 10 दिन का टाइम है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है। और बाकी इस चैनल पे बने रहिए, अभी बहुत सारे चीज़ों जो शॉर्ट और इफिशिएंट चीज़ें होंगी जो कम समय में आपको नंबर दे सकती है, उन चीज़ों पर भी कार्य जारी है, तो उन चीज़ों को भी आपको समझाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा। तो अच्छे से फॉलो करिए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और अपना सब कुछ लगा दीजिए, केवल और केवल इस समय पढ़ाई करिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.